नमस्कार दोस्तों जी, मेरा नाम है विवेक पांडे, बहुत बहुत स्वागत है Bihar Adda247 YouTube channel पे। दोस्तों ये जो सेशन मैं यहाँ पे लेके आया हूँ वो सेशन है आपको किसके लिए, तो आपको एस स्टेट के लिए। आपको ये पता है कि अभी Bihar में State Teacher Eligibility Test के तहत नोटिफिकेशन आ चुकी है और इसकी तैयारी में हम लग भी चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं विवेक पांडे, मैं पहले अपने बारे में बता दूँ, मैं computer science का टीचर हूँ। पिछले दस वर्षों से मैं पढ़ा रहा हूँ, बहुत सारी परीक्षाएँ मैंने भी क्लियर की। तो इन सारे अनुभव का आपको फ़ायदा मिलने वाला है यहाँ पे और एस स्टेट के लिए एक अच्छी तैयारी लेके हम यहाँ से आगे बढ़ने वाले हैं। तो जो आज मेरा पहला सेशन है इसमें मैं चर्चा क्या करने वाला हूँ, आज हम सबसे पहले डिटेल Syllabus डिस्कस करने वाले हैं। अगर ये State Teacher Eligibility Test हमें क्वालिफाई करना है तो computer science के कौन-कौन से टॉपिक होंगे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे हमें ज़्यादा फोकस करना चाहिए, कहाँ पे हमें फोकस कम करना चाहिए, कौन सा ऐसा पार्ट है जहाँ पे मुझे डेप्थ तक जानी चाहिए, ये सारी जानकारी है जो आज की वीडियो में हम आपके साथ चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं आज के सेशन के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आ, ये एक पात्रता टेस्ट है, इसकी जानकारी अभी तक आप तक जा चुकी होगी। और जैसे ही आप ये पात्रता टेस्ट कंप्लीट करेंगे उसके बाद जब अगले तीन महीने बाद नोटिफिकेशन एक्चुअल आएगा पीजीटी का, तो उस एग्जाम के लिए आप अपीयर हो सकते हैं। ये एग्जाम है, हर वर्ष हो रही है और जिसके बारे में शायद आपको जानकारी होगी भी। तो ये इस पात्रता अगर आपके पास नहीं है तो अगली जो भी नोटिफिकेशन आने वाली है उसके लिए आप एलिजिबल ही नहीं होंगे आप अप्लाई करने के लिए। तो सबसे पहले इट्स अ मैंडेटरी पार्ट, वो बच्चे जो इस क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहते हैं उनको ये पात्रता क्वालिफाई करना ही करना होगा। और अब बहुत बहुत खुशनसीब है कि आप Bihar सरकार ने एक ऐसा सिस्टम पिछले दो वर्षों से कर दिया है कि बहुत सिस्टमेटिकल तरह से एग्जाम हो रहा है, तरीके से रिजल्ट हो रहा है। तो आप अपनी पीठ थपथपा सकते हैं अपनी सरकार पे कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो विधिवत तरीके से हो रही है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे कि आज क्या हम लोग यहाँ पे पढ़ना चाहिए computer science के एस स्टेट के पेपर को क्लियर करने के लिए क्या जानकारी हमारे पास होनी चाहिए। सबसे पहले एक नज़र हम एग्जाम पे दौड़ाते हैं। यहाँ पे आपको ये पता है आ, आप दो पेपर होता है, पेपर टू के लिए आप हैं जो computer science की मैं बात करूंगा सबके बारे में यहाँ मैं चर्चा नहीं कर रहा हूं, मैं अभी फिलहाल computer science के बारे में बात करूं। अगर आप इस टेस्ट को क्वालिफाई करते हैं तो ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ाने के लायक आप हो जाते हैं, जो पेपर टू के तहत हमारा आता है। इस एग्जाम में अगर मैं बात करूं टोटल 150 प्रश्न होंगे एग्जाम देने के लिए, और उसके बाद अगर ऑफलाइन एग्जाम है ये भी आपकी जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले जो 150 नंबर का पेपर है उसमें 100 नंबर पेपर है वो आपके computer science से है, और इस computer science के लिए क्या क्या टॉपिक है वो भी मैं डिस्कस करूंगा। और बाकी का जो 50 नंबर है वो आपका जनरल जनरल पेपर है, जिसमें आपका टीचिंग स्किल भी काउंट होगा और अदर स्किल भी, जिसमें इन्वायरमेंटल इन्वायरमेंटल स्टडी वगैरह कंसीडर किया जाता है। तो कहने का मतलब 100 नंबर का पूरा वेटेज आपका सीएस पेपर का है और बाकी 50 नंबर का वेटेज है वो आपका अलग यानी एडिशनल यानी कि जनरल पेपर का है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे हम बात करते हैं। सबसे पहले नेगेटिव मार्किंग नहीं है, 100 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे हम देने वाले हैं एंड ऑल दैट, सारा मामला यहाँ पे सेट है। चलिए चार ऑप्शन है, ये भी आपको पता है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि सर computer science के बारे में अगर आप बता रहे हैं तो आ, वही बच्चे अप्लाई कर रहे हैं ना जो ऑलरेडी computer science के, यानी बीटेक जिन्होंने किया है, एमसीए किया है, एमएससी IT किया है या फिर एमटेक किया हुआ, ये डिग्री आपके पास है तो इसके लिए आप एलिजिबल है। मैं आपको थोड़ी सी दो तीन जानकारी दे दूं कि पूरे कंप्यूटर को मैं ना तीन भाग में बांटता हूं। सबसे पहला भाग होता है एक बेसिक कंप्यूटर जो हर एग्जाम में आता है। आप कोई भी वन डे एग्जाम उठा के देख लें, आप एसएससी या फिर और टीचिंग एग्जाम में भी जो एक आईसीटी पार्ट होता है वो भी आपका एक जनरल बेसिक कंप्यूटर होता है जो हर एग्जाम में आता है, वो सबको आना चाहिए, आप computer science के हैं या नहीं हैं। दूसरा लेवल मैं रखता हूं और उस लेवल को मैं आता है आपका ये टीजीटी और पीजीटी एग्जाम। थोड़ा सा इसका टफेस्ट लेवल होता है जो आपका एसओ में भी कवर होता है, यानी कि ये जो एग्जाम है वो computer science का लेवल टू में आएगा, कंप्यूटर के लेवल टू में आएगा और इस एग्जाम के लिए वही बच्चे एलिजिबल हो पाते हैं जो computer science के स्टूडेंट हैं। और सबसे जो टफेस्ट एग्जाम होता है computer science का, उसमें मैं कंसिडर करता हूं गेट का एग्जाम को और नेट का एग्जाम को। तो थोड़ा बहुत जो लेवल होगा इसका गेट से कम होगा, ठीक है, गेट से कम होगा, ये श्योर रखें। गेट का जो पूरा Syllabus होता है वो न्यूमेरिकल बेस्ड होता है, यानी कि एप्लीकेशन और प्रॉब्लम बेस्ड होता है। और ये एक ऐसा एग्जाम होता है जिसमें इंफॉर्मेशन एंड एप्लीकेशन होता है। उदाहरण के तौर पे अगर आपको ये मालूम है कि स्टैक क्या होता है और स्टैक का कहां पे इस्तेमाल होता है, अगर इतनी भी जानकारी आपके पास है तो इस एग्जाम को बहुत अच्छे से आप क्रैक कर सकते हैं। अगर मैं बात करता हूं यहां पे computer science के बारे में, जैसे मैंने बता दिया डिफिकल्टी ऑफ लेवल क्या क्या है। जब मैं गेट या नेट के बारे में बात करता हूं तो स्टैक के बेस्ड न्यूमेरिकल्स वहां पे ज्यादा कवर अप होते हैं, लेकिन यहां पे आपको बस स्टैक क्या है, उसके यूजेस कहां है, उसके एप्लीकेशन क्या है, इतनी भी जानकारी कवर कर लोगे। नॉर्मलाइजेशन क्या है, नॉर्मलाइजेशन के कितने टाइप होते हैं, किसके क्या फीचर है, अगर ये भी जानकारी तब भी आप एग्जाम क्वालिफाई कर लो। तो आपको एक आइडिया लग गया होगा अगर computer science के स्टूडेंट आप हैं कि किस स्टैंडर्ड का क्वेश्चन यहां पे आने वाला है। प्यारे बच्चों, मैं आपको यहां बता दूं कि पूरा computer science जो है आपका है टोटल पंद्रह सेगमेंट में, यानी पंद्रह यूनिट में डिवाइड किया गया, पंद्रह यूनिट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। अब बात बहुत सारा आता है कि सर इसमें पंद्रह में क्या मुझे पंद्रह का पंद्रह कवर करना पड़ेगा? प्यारे बच्चों, आपके पास सौ क्वेश्चन का पेपर है, सौ क्वेश्चन का पेपर है और पंद्रह चैप्टर ही डिसाइड है। तो एक बात तो माइंड बैठा लीजिए कि सौ का जो क्वेश्चन आने वाला है ये पंद्रह के पंद्रह चैप्टर से आने वाला है। हो सकता है ये एग्जाम डे डिपेंड करता है कि आपका हो सकता है किसी सेगमेंट से ज्यादा क्वेश्चन आ जाए, किसी सेगमेंट से कम क्वेश्चन आ जाए, लेकिन हम ये कदापि नहीं कह सकते कि पंद्रह में ये चैप्टर को हटा दो, इससे क्वेश्चंस नहीं बनेगा। जो यूनिट वहां पे मेंशन है, चूंकि सौ क्वेश्चन है ना, सौ क्वेश्चन है, तो आपको उस पंद्रह के पंद्रह यूनिट को पढ़ना पड़ेगा। वो ऑन द डे हम लोग देख पा रहे होंगे कि भाई इसमें कौन सा सेगमेंट से कम आया है या ज्यादा है। सारा पंद्रह का पंद्रह यूनिट आपको इक्वल मेहनत नहीं मांगता है, तो किसी में कुछ कम है किसी में ज्यादा है, वो हम बात कर रहे होंगे। तो सिंपल सा बात है, पंद्रह यूनिट है, पंद्रह के पंद्रह में आपको काम करना पड़ेगा। सौ नंबर का यहां पे वेटेज है। वन बाय वन यूनिट के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला यूनिट है वो आपका डिजिटल लॉजिक है, ठीक है, जिसको डिजिटल सर्किट भी आप लोग बात कर रहे हैं।
तो सिंपल सा बात, हम लोग हर जगह एक डिफाइन करते हैं कि कंप्यूटर क्या है, तो हमारा एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। जब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है तो इलेक्ट्रॉनिक्स के जितने कंपोनेंट होते हैं, खासकर डिजिटल सर्किट वाला पार्ट, वो पार्ट यहाँ पे हम कवर कर पाते हैं। और यही वाला सेगमेंट है जहाँ पे आप नंबर सिस्टम के बारे में चर्चा कर पाते हैं। जैसे कि आपको पता है कि कंप्यूटर चार नंबर को समझता है, एक डेसिमल टू बाइनरी, एक डेसिमल, बाइनरी, हेक्साडेसिमल और ऑक्टल, ये चार नंबर को समझता है। तो इसके सापेक्ष कन्वर्जन होते हैं, जैसे डेसिमल से बाइनरी कन्वर्जन, बाइनरी से हेक्साडेसिमल कन्वर्जन, इन सारे कन्वर्जन के बारे में हम यहाँ पे चर्चा कर पाते हैं। तो पहला टॉपिक वही है। दूसरा आपका है नंबर रिप्रेजेंटेशन है, जैसे आपका वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है, टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है। इसके बाद इसी में आपका एड ऑन हो जाएगा बाइनरी एडिशन वगैरह, बाइनरी एडिशन सब्ट्रैक्शन, वो भी एड ऑन हो जाएगा। फिर आपका बुलियन अलजेब्रा भी यहीं पे ऐड हो रहा है। बुलियन अलजेब्रा में दो तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। बुलियन लॉ है जिसमें आपका डिमॉर्गन लॉ आ जाता है, जिसमें आपका एडोपेटेड लॉ आ जाता है, जिसमें आपका इनवर्स लॉ आ जाता है। तो इस लॉ के बारे में डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है एग्जाम में कि भाई ये कौन सा लॉ है, ये डिमॉर्गन लॉ है, ये डिस्ट्रीब्यूटेड लॉ है, एक ये क्वेश्चन बनता है। और दूसरा क्वेश्चन बनता है सिंप्लीफिकेशन का। आपको एक एक्सप्रेशन गिवन होगा और उसको सिंप्लीफाई करना होगा by the help of Boolean law, तो ये क्वेश्चन बनेगा। दूसरा क्वेश्चन इसी सिंप्लीफिकेशन से बनता है जिसको हम लोग कहते हैं के मैप, कैरनॉफ मैप आपके मालूम होगा। तो एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करने के मेरे पास दो तरीका, या तो बुलियन लॉ का इस्तेमाल करके कर सकते हैं या तो के मैप का इस्तेमाल करके कर सकते हैं। तो ये दोनों चीजों से आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो ये पार्ट यहाँ पे हो गया दोस्तों, के मैप भी यहाँ पे मेंशन है ऑलरेडी, ठीक है। तो लॉजिकल एक्सप्रेशन जो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया, ठीक है, के मैप आपको बुलियन एक्सप्रेशन, फिर आपको लॉजिक गेट भी है, और लॉजिक गेट जब है तो उसके बाद आपको फ्लिप फ्लॉप भी आगे पढ़ना ही पड़ेगा। फिर आपका <clears throat> सर्किट के बारे में बात करते हैं तो आपको जैसे मालूम है दो तरह का सर्किट होता है, एक सीक्वेंशियल सर्किट, एक कॉम्बिनेशन सर्किट। सीक्वेंशियल में आपका रजिस्टर आ जाता है, तो सीक्वेंशियल में आपका फ्लिप फ्लॉप आ जाता है, सीक्वेंशियल में आपका काउंटर आ जाता है। कॉम्बिनेशन में हमारा मल्टीप्लेक्सर आता है, डी मल्टीप्लेक्सर आता है, इनकोडर आता है, डिकोडर आता है, एडर आता है, सबट्रैक्टर आता है। तो सबके बारे में हमें यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा, क्या है, किसका एग्जाम्पल क्या है और किसका यूज कैसे किया जाता है। अगर इन तीन चार जानकारी भी आपके पास है तो इस सेक्शन पे आप अच्छा कर लोगे यहाँ पे। उसके बाद ऑलरेडी मैंने सीक्वेंशियल सर्किट बता दिया। सीक्वेंशियल सर्किट में ऑलरेडी मैंने बताया है कि फ्लिप फ्लॉप है, फ्लिप फ्लॉप का टाइप होता है जैसे JK flip flop, SR flip flop, SR का मतलब set reset flip flop, JK flip flop, फिर हमारा हो गया टी फ्लिप फ्लॉप हो गया, फिर डी फ्लिप फ्लॉप हो गया। इसके बारे में जानकारी यहाँ पे आपको दी जा रही है। तो कहने का मतलब है कि फर्स्ट सेगमेंट है पूरा आपका डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स है और आपको बहुत मजा आएगा क्योंकि यहाँ पे कुछ आपको गणितीय गणना भी देखने को मिलती है, कुछ कैलकुलेटिव पार्ट भी हम लोग यहाँ पे कवर कर पाते हैं। तो ये बड़ा मेरे को इंटरेस्टिंग टॉपिक लगता है। चलिए अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर। पहला एक क्लियर हो गया कि क्या-क्या हमें पढ़ना है about that digital circuit, circuit total कितने हैं, उसके टाइप कितने और उसके यूजेस कितने, इसी पे ये पूरा सेगमेंट रहेगा, ठीक है। अब उसी के अंदर हम लोग चलते जाएंगे तो भाई रोम भी उसी का टाइप में आ जाएगा, तो ये थोड़ी-थोड़ी जानकारी भी वहां पे डिस्कस कर रहे होंगे। दूसरे पॉइंट पे आते हैं, वो मेरा कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन से पार्ट है। डिजिटल सर्किट अगर आपका क्लियर हो गया उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन को अच्छे से टैकल कर पाएंगे क्योंकि ये हमारा बिहेवियर बताता है। सिंपल सा बात है, कंप्यूटर क्या है तो इनपुट लेता है, प्रोसेस लेता है, आउटपुट लेता है, स्टोर करता है। इन सारे सीक्वेंस को मेंटेन करने के लिए क्या-क्या, आ, हार्डवेयर का यूज़ होता है, क्या क्या इंस्ट्रक्शन का यूज़ होता है, वो सारी चीज़ें हैं जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर पाते हैं। और यहाँ पे भी आपको नंबर सिस्टम यानी उसका एक एक्सटेंडेड पार्ट है जो देखने को मिलता है। पता है जब आप गेट वगैरह के बारे में पढ़ते हैं तो ये दोनों को एक साथ ही रखा रहता है, यानी कि कंप्यूटर आर्किटेक्चर में ही डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को ऐड कर देता है। लेकिन जब पीजीटी टीजीटी के बारे में बात करते हैं, टीचिंग एग्जाम के बारे में बात करते हैं, दोनों को अलग कर देता है, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पे हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, यहाँ पे भी हमें आ, आ, पूरा आर्किटेक्चर के बारे में देखने वाला है। आ, मैंने ऑलरेडी पहले बता दिया था कि हमारा डी मॉर्गन्स लॉ है, वो यहाँ पे हम लोग देखने के वाले हैं। नंबर रिप्रेजेंटेशन, वो भी चीज़ें हैं जो यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाले हैं, यानी कि वो उसी का मिलता जुलता पार्ट है, उसी का एक्सटेंडेड पार्ट है। टेक्निकली दोनों एक ही चैप्टर है, लेकिन दो भाग में यहाँ पे आपको बांट के दिया गया है, ठीक है। चलिए, parity bit method, parity bit representation हो गया, एरर डिटेक्शन मेथड जिसमें हम लोग सीआरसी मेथड के बारे में बात करते हैं, इवन पैरिटी के बारे में बात करते हैं, और ये पैरिटी बिट मेथड का जिक्र थोड़ा सा Networking में भी होता है। Networking में आपको मालूम होना चाहिए डिटेक्शन, एरर डिटेक्शन हैंडलिंग का काम होता है, और उसके लिए हम लोग सीआरसी मेथड का यूज करते हैं एंड ऑल that, चेकसम का इस्तेमाल करते हैं। तो ये वाला पार्ट है टाइप ऑफ बसेस के बारे में। और यहाँ पे एक चीज़ और मैं एड ऑन करना चाहूँगा, यहाँ पे एक चीज़ और एड ऑन होगा, वो होगा मेरा एड्रेसिंग, इंस्ट्रक्शन एड्रेसिंग, ठीक है। इंस्ट्रक्शन एड्रेसिंग यानी कि रजिस्टर एड्रेसिंग कैसे मेंशन किया जाता है, DMA direct direct memory access के बारे में। तो ये सारी चीज़ें जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर पाएंगे इस वाले पार्ट में, ठीक है। चलिए, तो ये वाला हो गया हमारा क्या, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन। तो ये दोनों एक साथ हमारा कवर अप हो जाएगा, ठीक है। टाइम लगेगा लेकिन हो जाएगा इसमें, ठीक है। उसके बाद आते हैं Programming एंड Data Structure में, ठीक है। आज जो एग्जाम हुआ है आपने देखा होगा, बहुत सारे पेपर आज जो हुआ है पीजीटी का पेपर, सी लैंग्वेज के क्वेश्चंस आए हैं। तो आप अगर कंप्यूटर टीचर के बारे में बात कर रहे हैं तो वहां पे लैंग्वेज तीन ही प्रीफर होता है, सी, सी प्लस प्लस, जावा और केवीएस वगैरह में पाइथन भी देखने को मिलता है। तो कहने का मतलब आपका स्पष्ट क्लियर है कि आप पूरा अगर पढ़िएगा इन चीज़ों को, मैंने पूरा डिटेल में इसको पढ़ा है, तो यहाँ पे क्या है, सी लैंग्वेज का इनपुट दिया गया और आज का क्वेश्चन में भी आपने देखा होगा सी लैंग्वेज से क्वेश्चन आया था। तो इस पार्ट में हमें क्या कवर करना, फाउंडे फंडामेंटल ऑफ सी। आप सी से जब फंडामेंटल हम लोग पढ़ रहे होंगे तो वहां पे एग्जाम में क्वेश्चन यही पूछा जाता है, सिंटैक्स बनता है क्वेश्चन और उसके बाद उसके आउटपुट और इनपुट, और बहुत लॉन्ग स्टेटमेंटल क्वेश्चन नहीं बनेगा। अगर आपको पता है कि सी को कैसे डिफाइन किया जाता है, उसके हेडर फाइल पता है, उसका फूटर पता है, ये सब कुछ अगर डिक्लेयर है आपको, बहुत तरीके से इसको आप हैंडल कर पाइएगा। दूसरा पार्ट है हमारा data structure. Data structure, data को हैंडल करने का तरीका, जिसमें आपको primitive data type, non primitive data type है। प्रिमिटिव में हमारा इंटीजर वगैरह आ जाता है, नॉन प्रिमिटिव मेरा लीनियर है, नॉन लीनियर है। लीनियर में हम लोग एरे के बारे में बात करते हैं, एरे का भी टाइप होता है, one D array, two D array, multi multi array. उसके बाद स्टैक है, क्यू है। तो स्टैक और क्यू क्या है मैंने स्टार्टिंग में बताया था, और उसके एप्लीकेशन से क्वेश्चंस आपको यहाँ पे बनने वाला है। जैसे आपने सुना होगा एक एक्सप्रेशन वाला क्वेश्चन बहुत बनता है कि prefix to postfix, postfix to prefix conversion करने वाला, ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलता है। और आफ्टर that अगर मैं बात करता हूं तो फिर आपका एरे रिप्रेजेंटेशन, क्यू के एप्लीकेशन, क्यू कितने प्रकार के होते हैं, लिंक लिस्ट कितने प्रकार के होते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बनती है। उसके बाद नॉन लीनियर में हम चले जाते हैं तो वहाँ पे मेरा क्या क्या बन जाता है। नॉन लीनियर में जैसे हम एंटर करेंगे वहाँ पे मेरा बन जाता है, अगर आप देख पा रहे होंगे तो उस केस में मेरा ट्री के बारे में और ग्राफ के बारे में वहाँ पे मेरे को पढ़ना पड़ता है। यही सब यहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है, जिसको मैंने यहाँ पे समअप कर दिया ऑन द एप्लीकेशन ऑफ, ठीक है। तो ऑलरेडी देखो लिंक लिस्ट और उसके टाइप ऑफ लिंक लिस्ट, तो ये वाला पार्ट है जो यहाँ पे आपको बनेगा। कोई भी बच्चे को किसी तरह का चैलेंजेस आ रहा है कि सर मुझे ये समझ नहीं आ रहा है किस स्टैंडर्ड का क्वेश्चन बनेगा ऑल मुझे यहाँ पे क्वेरी कर सकते हैं। चलिए अगला पार्ट आता है एल्गोरिदम। एल्गोरिदम कहने का मतलब ये है, आप कोई भी अगर हम कोड लिख रहे होते हैं, कोड लिखने से पहले उसका एल्गो लिखा आता है, तो एल्गो सिंपल हम लोग कहते हैं step by step procedure of step by step procedure of any program is known as algorithm. लेकिन यहाँ पे क्या है, एल्गोरिदम के लिखने के लिए क्या क्या टूल्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसके अंदर हम लोग नोटेशन, नोटेशन तो भाई मेरा उसमें भी आता है, टीओटी में भी आता है, थर्मो थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन में आता है। तो कुछ पार्ट है जो थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन से भी एड ऑन होगा, कुछ पार्ट है इसमें जो कंपाइलर डिजाइन से भी एड ऑन होगा, ठीक है। एक्चुअली ये सब होता है ना कि कंपाइलर डिजाइन चैप्टर जो है, जो बेसिकली आपने बीटेक वगैरह पढ़ा हो, उसके अंदर ये सब सब छोटा छोटा पार्ट में आ जाता है, ठीक है। तो ये वाला चीज यहाँ पे हमारा हो गया, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सर्च, बाइनरी सर्च के बारे में। सर्चिंग सारा बाइनरी सर्च हमें बीएसटी देखना होगा, एवीएल देखना पड़ेगा, ये सब हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। उसके बाद एनपी भी आपको दिया हुआ है, ठीक है, नन प्रोसीजर भी दिया हुआ है, बिग ओ के बारे में कन्वर्जन। तो ये पार्ट थोड़ा सा आपको, चूंकि मुझे मालूम है being a computer science student, इस पार्ट पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं बच्चे, लेकिन इससे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है और अच्छा खासा मतलब दो तीन क्वेश्चन तो देखने को मिलेगा ही आपको, ठीक है। ये सॉर्टिंग भी इसी के पार्ट है। वैसे सॉर्टिंग तो होता है मेरा डेटा स्ट्रक्चर का पार्ट, लेकिन इसने मैंने क्या बोला ना कि इसने क्या किया ना कि पंद्रह चैप्टर वो है तो आप समझो कि वो आठ चैप्टर है, लेकिन बड़े आठ चैप्टर है। आप कभी अगर नेट वगैरह का सिलेबस देखना तो दस ही चैप्टर होता है, लेकिन दस चैप्टर को हम ब्रेकआउट करेंगे तो कम से कम तीस चैप्टर बनेगा। लेकिन आपके एग्जाम में क्या किया गया कि समझो कि मिनिमम दस ही चैप्टर है, ब्रेकआउट करके पंद्रह चैप्टर बनाया गया है, ठीक है। तो ये रिलेटेड है, सब कुछ एक दूसरे से रिलेटेड है। जैसे इस पिछला चैप्टर से ये चैप्टर है रिलेटेड है, कुछ पार्ट उसका है जो इसमें आ जाएगा। मर्ज सॉर्ट है, सॉर्टिंग हम लोग वहीं कवर कर पाएंगे यहाँ पे, उसका, उसका भी एक्सटेंशन पार्ट यहाँ पे। तो सॉर्टिंग है, सर्चिंग है, जो डेटा स्ट्रक्चर का ही पार्ट होता है, वो चीज़ यहाँ पे हमें देखने को मिलने वाला है। स्पैनिंग ट्री ऑलरेडी मैंने बता दिया, नॉन लीनियर में हमारा ट्री का पार्ट आता है। फिर अगर मैं बात करता हूँ अगले पॉइंट में इंट्रोडक्शन टू ओएस, तो आप Programming और डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम में याद रखना, आपको Programming में सी के बारे में जानना है जो ऑलरेडी आपका सिलेबस में मेंशन है। फिर हमारा डेटा स्ट्रक्चर के बारे में पूरा समय देना है, थोड़ा अच्छा, थोड़ा सा हमें नोटेशंस के बारे में वो एंट्री मारना होगा, उसके बारे में जानकारी कर रहे होंगे। उसके बाद हम बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। अनदर ये मेरा भी बहुत फेवरेट चैप्टर है, आपको बहुत पसंद आ रहा होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, मैं इसको बिना देखे मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है। हमारे कंप्यूटर का मैनेजर होता है। अब जब ये मैनेजर होता है और ओवरऑल मैनेजमेंट का काम करता है, मेमोरी मैनेजमेंट का काम, शेड्यूल मैनेजमेंट का काम, जॉब मैनेजमेंट का काम, Security मैनेजमेंट का काम, अब इन सारे मैनेजमेंट का काम आपसे नहीं पूछा जा रहा है, इस मैनेजमेंट के लिए जो जो एल्गोरिदम का इस्तेमाल किया जाता है उससे बारे में, उसके बारे में पूछा जा रहा है। जैसे जब हम मेमोरी मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं तो वहां पे आपको पेजिंग के बारे में, फ्रेगमेंटेशन के बारे में, सेगमेंटेशन के बारे में उसकी जानकारी आपको, डिमांड पेजिंग के बारे में, वर्चुअल पेजिंग के बारे में, उसके बारे में आपके पास जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद मैं शेड्यूलिंग एल्गोरिदम के बारे में बात करता हूं तो वहां पे टाइप ऑफ शेड्यूलिंग एल्गोरिदम है, जैसे कि एफ सी एफ एस होता है, राउंड रॉबिन हमारा होता है, एस जे एफ होता है। तो इन एल्गोरिदम को अगर आप समझते हैं, और बहुत क्लिष्ट न्यूमेरिकल नहीं आएगा, न्यूमेरिकल आएगा भी बहुत इजी वे में आएगा, सिर्फ आपको पता है कि इसका ऑपरेशन कैसा होता है, ये शेड्यूलिंग एल्गोरिदम को आप बहुत अच्छे से टैकल कर पाओगे, क्योंकि टीचिंग एग्जाम में बहुत कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशन नहीं देता है, इजी है। सिर्फ ये चेक करना चाहता है कि मेरा बच्चा को मतलब computer science इसको आता है या नहीं आता है, मतलब अच्छे लेवल का कंप्यूटर, मानी computer science आप स्टूडेंट हैं रियल में कि नहीं, ये बस चेक कर रहा है यहाँ पे। तो आपको बहुत क्लिष्ट मतलब कैलकुलेशन नहीं देगा, इजी कैलकुलेशन देगा। अगर आपको फॉर्मूला पता है, आपको सिंटैक्स पता है, बहुत अच्छे से इसको सॉल्व कर लोगे। तो ये वाला पार्ट हो गया। तो कहने का मतलब है कि ऑपरेटिंग सिस्टम के जितने फंक्शनैलिटी होते हैं उसी में हम लोग आ, क्या कहते हैं प्रोसेस, प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन का पार्ट है, वो भी हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे, थ्रेडिंग के बारे में डिस्कशन कर रहे होंगे। ये सारा चीज़ है जो मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम में आ जाता है। ऑलरेडी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मैंने बताया वही सब है यहाँ पे, ठीक है। प्रोग्राम इनपुट डीएमए है, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस के बारे में हमें पढ़ना है। तो ओवरऑल जितना मैनेजमेंट का काम है, जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको काउंट करवा दिया कि schedule management, task management, CPU management, इन सारे मैनेजमेंट के जिस जिस एल्गोरिदम का इस्तेमाल होता है उसी के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं, सारा लिखा हुआ है, ठीक है। प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन, क्रिटिकल सेक्शन के बारे में, मॉनिटरिंग के बारे में, इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन के बारे में, लिंकिंग के बारे में, पेजिंग, पेजिंग मैंने ऑलरेडी बताया है, इसके बारे में क्वेश्चन बन रहा है। तो ये कहने का मतलब इस सेगमेंट को कवर करने के लिए आपको हर चीजों के बारे में जानना पड़ेगा और हम ऐसी कुछ तरीका यहां पे निकाल रहे होंगे जिससे आपको चीजें याद रह पाए, आप एग्जाम में देख के ऑप्शन टर्मिनेट करके क्वेश्चन वहां पे सॉल्व कर पाए। ये हमारी एफर्ट रहेगी, मेरी स्पेशलाइजेशन जो रहेगी इसी में रहेगी कि इसको बहुत अच्छे से आप तक हम कैसे डिलीवर कर दें, ये मेरा अप्रोच यहां पे रहने वाला है। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे, ऑपरेटिंग सिस्टम समझ में आ गया, मैंने एक समअप दे दिया। उसके बाद database management system, another interesting topic, ठीक है। अगर मेरे को कोई, जब मैं पढ़ाई कर रहा हूं, अगर मुझे पूछा जाए कि सबसे पहला चैप्टर आप कौन पिक आउट करोगे पढ़ने के लिए, तो मैं डीबीएमएस पिक करूंगा, ठीक है। मेरा इंटरेस्ट और आप लोग का भी यही होगा, बहुत मजेदार चैप्टर है क्योंकि यहां पे एक ऐसी चीजें हो रही होती जो हमें दिख जाता है, ठीक है। जाहिर सी बात है जो चीजें हमें सामने दिख रही है उसके बारे में जानना बहुत आसान है। तो डेटाबेस चैप्टर से हमें जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आपको डेटाबेस क्या है, टाइप ऑफ डेटाबेस के बारे में, उसके बाद अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लग रहा है तो जितने लोग देख रहे हैं कम से कम उतना लाइक तो कर दो यार, जितने लोग देख रहे हैं एटलीस्ट उतने लोग लाइक कर दें, मैं बेस्ट दूंगा यहाँ पे, इसका आप अश्योर रहें, एकदम पेन कॉपी लेके मेरे साथ आप बैठ सकते हैं और भरोसा करके चीज़ों को लेके आगे बढ़ सकते हैं यहाँ पे। तो दूसरे पॉइंट में आप, आपको बता दूं डीबीएमएस में जो डीबीएमएस क्या है, टाइप ऑफ डीबीएमएस कितना होता है, उसके बाद एसक्यूएल्स के बारे में हम चर्चा कर रहे होंगे और उसी में हम लोग टाइप्स ऑफ कीज के बारे में चर्चा कर रहे होंगे। बहुत मतलब ऐसा नहीं है कि कॉम्प्लिकेटेड होगा, ईजी होगा, बहुत मजा आएगा चैप्टर को पढ़ने में।
उसके बाद हम लोग बात कर रहे होंगे यहाँ पे ईआर डायग्राम्स के बारे में। उसके बाद यहाँ पे हम लोग बात कर रहे होंगे नॉर्मलाइजेशन के बारे में। नॉर्मलाइजेशन के क्वेश्चन है वो हर टीचिंग एग्जाम में देखने को मिलता है। नॉर्मलाइजेशन का एक बार कॉन्सेप्ट बैठा के आपको ये बैठ जाना चाहिए एग्जाम में कि अगर नॉर्मलाइजेशन के बारे में हम बात कर रहे हैं तो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में कौन सा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था, तो एटॉमिक वैल्यू का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था। सेकंड नॉर्मल फॉर्म में क्या हुआ था, तो फंक्शनल डिपेंडेंसी का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था। थर्ड नॉर्मल फॉर्म में क्या हुआ था, तो ट्रांजिटरी डिपेंडेंसी का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था। फोर्थ नॉर्मल फॉर्म में क्या हुआ था, तो मेरा मल्टी वैल्यू डिपेंडेंसी का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था। फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म में क्या हुआ था, तो ज्वाइंट डिपेंडेंसी का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था। तो ये आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि बताओ भाई कौन सा प्रॉब्लम किस नॉर्मल फॉर्म में सॉल्व हुआ है। तो इस तरह के क्वेश्चन है जो यहाँ पे आपके बनने वाले हैं। फिर टाइप ऑफ की ऑलरेडी बता दिए, एनोमलीज का जो जिक्र होता है वो नॉर्मलाइजेशन में होता है। फिर एक बात और है, कंकरेंसी कंट्रोल और ट्रांजैक्शन सिस्टम के बारे में भी आपको पढ़ना, और ये मेरा एसओ में भी आता है ये चीजें। तो ट्रांजैक्शनल सिस्टम के बारे, ठीक है, ट्रांजैक्शनल के बारे में अगर मैं बात करता हूं, ट्रांजैक्शन सिस्टम के बारे में, जिसमें हम लोग एसिड प्रॉपर्टी के बारे में चर्चा कर रहे होते हैं, एसिड प्रॉपर्टी के बारे में चर्चा कर रहे होते हैं, सिक्योर ट्रांजैक्शन के बारे में चर्चा कर पाते हैं, लुकिंग प्रोटोकॉल्स के बारे में चर्चा कर पाते हैं, two phase, two phase protocols के बारे में चर्चा कर पाते हैं। तो ये है पूरा डीबीएमएस का सेगमेंट, ठीक है। तो डीबीएमएस को आप ऐसे बढ़ सकते हैं। एसक्यूएल, एसक्यूएल आपको बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिला है। अगर आप देख रहे हैं पूरा सिलेबस को कि डायरेक्ट क्वेरी नहीं पूछा गया, लेकिन एक दो क्वेरी तो रहेगा ही बिना एग्जाम में, ठीक है, ठीक है। तो ये दो तीन चीजें जो आपको यहाँ पे याद रखना होगा, दो तीन चीज समझ में आ गया। तो कहने का मतलब है कि आपको पूरा इस पे थोड़ा समय देना पड़ेगा और चीजों को अच्छे से यहाँ पे टेक आउट, टेकल आउट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप कीज हो गया, रिलेशनल मॉडल हो गया, उसके बाद यहाँ पे हम बात करते हैं ट्रांजैक्शन सिस्टम हो गया, उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे हमारा नॉर्मलाइजेशन हो गया और मेरा ट्रांजैक्शनल सिस्टम जिसमें एसिड प्रॉपर्टी हम लोग चर्चा कर, ये सारा पार्ट है जो डीबीएमएस का पार्ट है। नेक्स्ट पार्ट पे अगर हम बात करते हैं कंप्यूटर Networking के बारे में, Networking है जो अगर हम इसको क्लियर आउट कर पाए तो आप इसको ऐसे समझिए कि कंप्यूटर Networking में हम लोग क्या-क्या कवर कर पाते हैं। ओएसआई मॉडल का नाम आपने सुना होगा, एक Networking मॉडल होता है जिसमें सेवन लेयर होता है, हर लेयर का अलग-अलग काम होता है। उस लेयर के काम को करने के लिए किस-किस एल्गोरिदम का इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में यहाँ पे ज्यादा जिक्र होता है। यानी कि आपको फिर फंक्शन नहीं जानना कि भाई अगर पैकेटिंग का काम है तो वो राउटिंग पे होगा, पैकेटिंग का काम है वो मेरा नेटवर्क सॉरी नेटवर्क लेयर पे होगा, या फिर मेरा फ्रेमिंग का काम है तो मेरा डेटा लिंक लेयर पे होगा। ये नहीं, आपको पता करना होगा कि फ्रेमिंग के लिए कौन-कौन सा एल्गोरिदम है, आईपी एड्रेस फाइंड आउट करने का तरीका, आ, शायद थोड़ा सा सबनेटिंग टच करेगा, थोड़ा सा, बहुत ज्यादा अंदर तक नहीं जाएगा, लेकिन सबनेटिंग क्या है, डिफॉल्ट सबनेटिंग क्या है, ये दो तीन चीजें जो आपसे यहाँ पे चर्चा करेगा, बहुत अंदर तक नहीं जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं बात करता हूं, ऑलरेडी मैंने बता दिया है कि एड्रेसिंग में आईपी एड्रेस का पूरा टाइप और मैक एड्रेस का पूरा टाइप, उसके बाद एड्रेसिंग यहाँ पे हो गया, और तो कुछ ऐसा पार्ट, हाँ उसके बाद प्रोटोकॉल्स के बारे में भी हमें यहाँ पे चर्चा करना पड़ा। लेकिन यहाँ पे पूरा जो मेरा बेस रहेगा ना, ओएसआई के सातों लेयर का बेस रहेगा, ठीक है, उसके बारे में जितना अच्छे से हम पढ़ पाए that is a good for us. और उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, डिवाइसेस के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो बेस सेगमेंट है ओएसआई के पूरे डिटेल वाला पार्ट जो यहाँ पे कवर किया जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट पार्ट है हमारा यहाँ पे, नेक्स्ट पार्ट है हमारा वो क्या है, Software Engineering. ये पूरा थ्योरेटिकल पार्ट है। अगर इसका एक प्रॉपर नोट्स आप बना लेते हो ना Software Engineering का हर टॉपिक के बारे में, अगर आपके कॉपी में चीजें पहुंच जाती है तो आपको करना कुछ नहीं होगा, बस आपको उसको कहते हैं ना याद रखना, याद करना। तो याद करने वाला चैप्टर यही है Software Engineering. जब आप बीटेक भी कर रहे होंगे उस समय बात कर रहे होंगे तो ये याद करने वाला चैप्टर है, ठीक है, जिसमें हम लोग Software Development मॉडल के बारे में बात करें, वाटरफॉल मॉडल हो गया, रेड मॉडल हो गया, हम लोग आजकल स्पायरल बहुत चल रहा है उसके बारे में हो गया, इसके बाद टेस्टिंग के बारे में unit testing, acceptance testing, black box testing, white box testing, ये सारे टेस्टिंग के बारे में यहाँ पे हम लोग बात कर रहे होंगे। उसके बाद यहाँ पे एसआरएस के बारे में बात कर रहे होंगे, बहुत मजेदार है। उसके बाद टाइप ऑफ टेस्टिंग ऑलरेडी मैंने बता दिया। उसके बाद आ, कोस्टिंग के बारे में नहीं ज्यादा चर्चा है, कोस्टिंग के बारे में जैसे कोकोमो मॉडल के बारे में थोड़ा बहुत जानना पड़ेगा। तो ये पूरा अगर मैं बात करता हूं ये थ्योरी है, थोड़ा सा इसको याद रखना होगा, मेमोराइज वाला चैप्टर है। इसको आप अगर कहते हैं ना क्योंकि मेहनती स्टूडेंट होगा ना तो इसके हर क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएगा अगर मेहनती स्टूडेंट होगा, क्योंकि अगर आप नहीं पढ़ोगे तो एक भी क्वेश्चन हवा नहीं लेगा, तुक्का नहीं चलता इस एग्जाम में, क्योंकि आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ऑप्शन बहुत क्लोज आते हैं, तो जब तक आपको डिटेल नहीं मालूम होगा आप एग्जाम नहीं क्वालिफाई करोगे। तो टारगेट रखोगे, इस पे हमको मेहनत करना होगा, इस पे हमको याद रखना होगा, मेमोराइज करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं, अगला सेगमेंट क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का सिस्टम। तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग सिस्टम जितना ओप्स का जो भी कॉन्सेप्ट हमारा होता है, अगर मैं बात करता हूं ओप्स के कॉन्सेप्ट के बारे में, जिसमें मेरा इनहेरिटेंस आ जाता है, जिसमें मेरा क्लास आ जाता है, ऑब्जेक्ट आ जाता है, इंकैप्सुलेशन आ जाता है, पॉलीमॉर्फिज्म आ जाता है, तो उसके बारे में पूरा पढ़ना, यानी कि पूरा डिटेल ऑफ ओप्स कॉन्सेप्ट। किसी लैंग्वेज में बेस्ड नहीं है, सिर्फ ओप्स के कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ना है कि इनहेरिटेंस क्या होता है, टाइप ऑफ इनहेरिटेंस कितना होता है, पॉलीमॉर्फिज्म कितने टाइप का होता है, ठीक है आपका। हाँ, और कुछ नहीं यहाँ पे इसका, वही तो कंस्ट्रक्टर के बारे में थोड़ा सा, कंस्ट्रक्टर तो चलो सी सी प्लस प्लस में थोड़ा उसमें भी चलेगा, तो कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर है, ठीक है, कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर हो गया, ओवरलैपिंग, तो सब वही है जो मैंने ऑलरेडी बताया एब्स्ट्रैक्शन के बारे में। तो यहाँ पे सब मेथड के बारे में समझना है और कॉन्सेप्चुअल है, इसको कॉन्सेप्ट समझना होगा। पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है, मेनी थिंग वन फॉर्म, तो क्यों इसको मेनी थिंग वन फॉर्म कहा जाता है, आपसे पूछा जाएगा कि ये कौन सा पॉलीमॉर्फिज्म है, ठीक है, टाइप ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म है, ये कौन सा इनहेरिटेंस का एग्जांपल है, एग्जांपल दिया रहेगा और पूछा जाएगा ये कौन सा इनहेरिटेंस का एग्जांपल है, ठीक है। तो आपको टाइप ऑफ इनहेरिटेंस देखना पड़ेगा, मल्टी लेवल है, मल्टी वैल्यू है, बेसिंग है, क्या है, आपको समझना पड़ेगा। अगर वो आपको पता है तो टिक कर लेना, मैचिंग कर, मैचिंग वाला भी क्वेश्चन इसमें देखने को मिलता है ज्यादा, ठीक है। उसके बाद मैं बात करता हूँ यूनिट टेन में है जो वेब बेस्ड एप्लीकेशन है। अच्छा, वेब बेस्ड एप्लीकेशन कहने का मतलब है ना कि इसमें मोस्ट ऑफ द वो टूल्स कवर किया जाता है जो फ्रंट एंड डिजाइनिंग में होता है, जैसे H T M L, C S S, JavaScript वाला पार्ट। लेकिन अब जमाना बढ़ गया है, अब नॉर्मल जावास्क्रिप्ट से नहीं क्वेश्चन, आप देख सकते हो यहाँ पर नोड जेएस के बारे में पूछा गया, ठीक है, गिट के बारे में पूछा गया है, ठीक है। तो नोड जेएस और गिट के बारे में यानी थोड़ा सा एडवांस है, ठीक है, जो मतलब और चल रहा था सिर्फ जावास्क्रिप्ट पे काम, उससे नहीं, अब उससे भी एक्सटेंडेड टूल्स आ गए, जैसे रिएक्ट का नाम आपने सुना होगा अगर कंप्यूटर फील्ड के स्टूडेंट होंगे तो। तो आपका नोड जेएस और गिट से भी क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। एचटीएमएल के बारे में पूरा, सीएसएस के बारे में पूरा, ये सारी चीजें हैं जो आपको वेब डेवलपमेंट यानी कि फ्रंट एंड डिजाइन करने के लिए जो भी टूल्स चाहिए होगा उसके बारे में पूरा पढ़ना, including H T M L, C S S, JavaScript, Node JS नया ऐड कर दिया है, गिट ऐड कर दिया है, और फिर हमारा एक्सएमएल तो होएगा ही, फिर PHP and MySQL। अगर थोड़ा सा पीएचपी का सिंटैक्स भी हमें यहाँ पे थोड़ा सा देखना पड़ेगा, और मेरा MySQL का, ठीक है, PHP hyper text pre processor. तो ये वाला पार्ट हो गया वेब डेवलपमेंट यानी कि फ्रंट एंड। बैक एंड का Programming लैंग्वेज एक है सी, और फ्रंट एंड का H T M L, C S S, JavaScript, Node JS और गिट, ठीक है। चलिए उसके बाद थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन, ये ऐसा पार्ट है जो मतलब बहुत इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, और ये पूरा नेट का चैप्टर है, ये पूरा नेट का नेट का सिलेबस में ये रहता है थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन, इससे चार पांच क्वेश्चन उसमें बनता भी है। तो ये वाला पार्ट जो है कि अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, तो ये बेसिकली कंपाइलर डिजाइन से ही एक्सट्रैक्टेड है, जिसमें हम लोग ग्रामर्स के बारे में पढ़ पाते हैं, ठीक है। ग्रामर का सीएफजीए के बारे में आपने नाम सुना होगा, रेगुलर एक्सप्रेशंस के बारे में नाम सुना होगा आपने। तो ये ऑटोमेटा, फाइनाइट ऑटोमेटा के बारे में सुना होगा। फाइनाइट ऑटोमेटा क्या है कि आप सिंपल सा बात है, ये पूरा चैप्टर क्या है एक लाइन में मैं क्लियर कर देता हूं, फिर आगे जब हम पढ़ रहे होंगे तो डिस्कस करेंगे। बेसिकली क्या होता है कि हम जो कोई भी इनपुट देते हैं तो एक पैटर्न के तहत इनपुट जाता है और अंदर में कंपाइलर उसको मैच करता है कि भाई ये किस पैटर्न का इनपुट आ रहा है, ताकि आगे मेरा कैलकुलेशन आसान हो। तो इस पैटर्न मैचिंग करने के लिए एक मशीन काम करता है जिसको हम लोग फाइनाइट ऑटोमेटा मशीन कहते हैं। तो ऐसा नहीं कि वर्चुअल वहां कोई मस, कोई मशीन लगा, एक वर्चुअल मशीन होता है। तो फाइनाइट ऑटोमेटा जो काम करता है, फिर उसके अंदर ग्रामर काम करता है, टोकन्स के बारे में आपने सुना होगा। तो ये सारी चीजें बेसिकली ये कंपाइलर डिजाइन का एक्सटेंडेड पार्ट है थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन, ठीक है। तो ये वाला पार्ट है जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये थोड़ा सा आपको टाइम लगने वाला, और मैं जहां तक मुझे तजुर्बा है, मैं बच्चों को जानता हूं, इस वाले चैप्टर में बहुत ज़्यादा आप लोगों को इंटरेक्शन नहीं होगा, बहुत ज़्यादा इसको पढ़े नहीं होंगे, तो इसमें थोड़ा समय देना पड़ेगा आपको, ठीक है। इट्स टेकिंग, ये आपका जो समय मांग रहा है कि नहीं भाई मुझे पढ़ो, क्योंकि यहाँ पे कुछ हो सकता है कि आपको सिंप्लीफिकेशन या न्यूमेरिकल टाइप की चीज़ें भी जो देखने को यहाँ पे आपको मिलेगी, और वो आपका थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन से, ठीक है। तो ऑलरेडी मैंने बता दिया ये आपका एक चैलेंजिंग चैप्टर है जो आपको मैं बता रहा हूं, इस पर जितना हम लोग समय देंगे वो ज़्यादा हमारे लिए अच्छा रहेगा। नेक्स्ट पार्ट पे आता है internet of things. Internet of things के अगर बारे में बात करूं तो इमर्जिंग ट्रेंड पे ये चीज़ें चलती है। जैसे अभी आपको पता है, एक आसान भाषा में अगर हम बात करते हैं सर इंटरनेट ऑफ थिंकिंग होता है क्या? आज के डेट में हर गैजेट में मेरा इंटरनेट आ चुका है। हमारा टीवी, हमारे टीवी में इंटरनेट है, हमारे मोबाइल में इंटरनेट है, घड़ी में इंटरनेट है, हमारे फ्रिज में इंटरनेट है, हमारे लाइट में इंटरनेट है, कार में इंटरनेट, हर जगह इंटरनेट है। तो हर डिवाइस में इंटरनेट को ही इंटरनेट ऑफ थिंकिंग कहा गया है। और ये इमर्जिंग ट्रेंड्स की कैटेगरी में आता है। जैसे इमर्जिंग ट्रेंड में क्या आता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, मशीन लर्निंग हो गया, बिग डेटा हो गया, फिर हम अलग बात करते हैं वीएम वर्चुअल रियल वीएम के बारे में बात करते हैं, वीआर के बारे में, सॉरी वीआर के बारे में बात करते हैं, या फिर एआर के बारे में बात करते हैं। तो ये सब मेरा आता है किस कैटेगरी, तो ये सब मेरा आता है आपका लेटेस्ट वाला अगर मैं बात करता हूँ इमर्जिंग ट्रेंड्स पे, और इमर्जिंग ट्रेंड्स का ही ये सब पार्ट है इंटरनेट ऑफ थिंकिंग। तो इंटरनेट ऑफ थिंकिंग के टर्म्स के बारे में यहाँ पे पढ़ना है, तो ये भी एक नया चीज़ है आप लोगों को पढ़ने के लिए। आई एम श्योर कि जो बहुत पहले जिन्होंने ग्रेजुएशन किया होगा वो इसके बारे में पढ़ा नहीं होगा। फिर नेक्स्ट आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि इमर्जिंग ट्रेंड से दो टॉपिक उठाया है, एक आईओटी इंटरनेट ऑफ थिंकिंग और फिर मेरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये दो चैप्टर है जिसमें भी आपके लिए पूरा एक नया चीज़ है और आपको इस पर थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। यानी लास्ट का तीन जो मैंने ऑलरेडी बताया उसमें मेहनत ज़्यादा मांग रहा है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर मैं बात फाउंडेशन ऑफ ई कॉमर्स, ये भी एक तरह से इंफॉर्मेटिव चैप्टर है, ठीक है। यानी कि आपको ई कॉमर्स के बारे में पता होना चाहिए, एनएसएफटी क्या है, type of e commerce, B to C, C to B, ये सब क्या है, उसके कैसे फंक्शनैलिटी होते हैं, मर्चेंट कैसे काम करता है, मर्चेंट का सिंक्रोनाइजेशन मॉडल क्या होता है, फायरवॉल क्या होता है, फायरवॉल के टाइप कितने होते हैं। तो बेसिकली ये एक तरह से इंफॉर्मेटिव चैप्टर है और इसमें कुछ ऐसे चीज़ ऐड ऑन है जो Network Security से भी कवर अप होगा। जैसे कि हम लोग बात करते हैं ना मालवेयर, फायरवॉल के बारे में, प्रॉक्सीज के बारे में, तो ये सारी चीज़ें यानी Network Security का पार्ट है वो आपके ई कॉमर्स में इंक्लूड है जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये वाला पार्ट यहाँ पे होगा, ये भी आप में थोड़ा समय मांगेगा इसमें, ठीक है, ये भी चीज़ है जो आपको समय मांगने वाला है। और उसके बाद मेरा आता है मल्टीमीडिया। मल्टीमीडिया मतलब combination combination of audio video and text, combination of audio video text है, आ, उसी को हम लोग मल्टीमीडिया कहते हैं। तो मल्टीमीडिया कैसे जनरेट किया जाता है, उसके लिए हार्डवेयर क्या चाहिए होता है, उसके लिए सॉफ्टवेयर क्या चाहिए होता है, कैसे वो इमेज क्रिएट किया जाता है, टू डी इमेज कैसे, थ्री डी इमेज के लिए कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल किया जाता है, कौन सा एल्गोरिदम का इस्तेमाल किया जाता है, ये सारी चीज़ें जो मल्टीमीडिया के टूल्स में हम पढ़ते हैं। तो एक नॉर्मल सा सेंस पे अगर बात करें तो लास्ट का जो तीन चैप्टर मैंने अगर बात करूँ थ्योरी ऑफ computer science से स्टार्ट मैंने किया था, फिर आईओटी पे बात करें, फिर हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बात करें, ठीक है, ये ऐसे चैप्टर हो गए जहाँ पे शायद आप उतना अवेयर नहीं होंगे। बाकी इससे पहले वाले चैप्टर है उसमें बहुत ज़्यादा मतलब मेहनत नहीं है, बस एक बार रिवाइज टाइप में भी चीज़ें आपके साथ अच्छे ढंग से हो जाए तो आप अच्छा कर लोगे उसमें। लेकिन ये तीन चीज़ों पे थोड़ा अगर मैं बात करूँ थोड़ा सा आपको हमको मेहनत करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे आ, थोड़ा समय इसमें बिताना पड़ेगा, तब इससे ये दिमाग से हटा दें कि सर इस चैप्टर से क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन आएगा, और जो जो लाइन यहाँ पे लिखा है ना उस, उसी टॉपिक से क्वेश्चन आएगा, ठीक है, उसी टॉपिक से क्वेश्चन आपके एग्जाम आएगा। तो प्यारे बच्चों ये हमारा था टोटल पंद्रह का पंद्रह चैप्टर मैंने ऑलरेडी बता दिया। तो आपको एक आइडिया लग गया होगा कि computer science में कितना पढ़ना है। इट्स रियली एक बड़ा Syllabus है और हम इसको तरीके से हम लोग कवर अप कर पाएँगे, बहुत इसको चीज़ों को सही से सिस्टमेटिकल तरीके से ले जाने की कोशिश हमारी होगी यहाँ पे। और जैसे मैंने हाईलाइट किया कुछ ऐसा सेगमेंट है जिसमें हमें ज़्यादा एफर्ट मारना पड़ेगा, कुछ ऐसा सेगमेंट है जिसमें थोड़ा सा कम एफर्ट से भी चल जाएगा, जैसे Software Engineering हो गया, डेटाबेस हो गया एंड ऑल दैट, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं पेपर टू के बारे में, जहाँ पे हमारा art of teaching skills total अगर अदर स्किल्स से पचास क्वेश्चन है, टीचिंग स्किल्स से आपके तीस क्वेश्चन है, अदर स्किल्स से आपके बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स आने, सॉरी क्वेश्चन ही मार्क्स के बारे में बात कर रहे हैं।
आपका जो 30 नंबर वाला पार्ट है उसमें आपका टीचिंग एंड लर्निंग है, 100 नंबर का हो गया। अब बात कर रहे हैं 50 नंबर के बारे में, तो टीचिंग एंड लर्निंग से आपका हो गया, फिर टीचिंग एंड ऑब्जेक्टिव से क्वेश्चन हो गया, फिर टीचिंग मेथड से क्वेश्चन हो गया, लेसन प्लान से हो गया, उस फिर आपका इफेक्टिव इकोसिस्टम। ये थ्योरी है, अगर आप पढ़ लोगे तो कर लोगे, अगर रियल में थोड़ा सा हार्ड वर्किंग होगा तो इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हैं, सिर्फ आपके बारे में इन्फॉर्मेशन इसके बारे में पहुंच जाएगा, आप मेमोराइज कर लोगे, काम आपका हो जाएगा। फिर आपका टेक्स्ट बुक्स और लाइब्रेरी फिर से, उसके बाद क्वांट, ये पूरा आपका आ गया किस पार्ट में, तो हमारा टीचिंग एप्टीट्यूड से ही आ गया, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं अदर स्किल में, जिसमें जनरल नॉलेज को जीके कहते हैं, नॉर्मल जीएस जिसको भी कह सकते हैं। इन्वायरमेंटल साइंस किसी भी टीचिंग एग्जाम में इन्वायरमेंटल साइंस इंक्लूड होता है। उसके बाद आपका मैथमेटिक एप्टीट्यूड से कुछ क्वेश्चंस रहने वाले हैं और लॉजिकल रीजनिंग से कुछ क्वेश्चंस आपके यहाँ पे रहने वाले हैं। तो ये पूरा 150 नंबर का वेटेज है, कहाँ पे कैसे काम करना है। पेपर टू के लिए अगर मैं बात करूँ तो टीचिंग एप्टीट्यूड वाला में आपको ज़्यादा मेहनत मांगेगा, बाकी इसमें आपको कम मेहनत। तो आप लग जाइए धीरे धीरे। सबसे पहले आपके पास होना चाहिए कि प्रॉपर एक कॉपी खरीदिए, सबके बारे में नोट्स बनाना स्टार्ट कीजिए। पहले प्रॉपर पहले नोट्स बनाइए। आपका मार्च में एग्जाम होगा, अभी आपके पास समय है, एकदम थोड़ा तीव्र गति से, क्योंकि है Syllabus बड़ा, दैट इज गुड, और हम लोग बहुत इसको कायदे से लेके भी चलने वाले हैं। तो पहले आप कॉपी खरीदे, सबके बाद नोट्स बनाना स्टार्ट कीजिए प्रॉपर तरीके से, और उसके बाद धीरे धीरे जब आपका आप इस लायक हो जाएंगे कि नहीं सर अब हम टैकल कर पाते हैं, तो फिर आप प्रैक्टिस सेशन की ओर जाके अच्छे से उसको सॉल्व आउट करके, बहुत चैलेंजेस नहीं होगा अगर आप इसको ढंग से लेके चलते हैं। समय आपके पास है, चार महीने के आसपास लगभग समय है, तो तरीके से इसको लेके चलिएगा तो बहुत सही सही ये क्लियर आउट हो जाएगा। जब ये पूरा पढ़ ले होंगे तब हम बता रहे होंगे कि यार ठीक है इसमें थोड़ा सा इसको छोड़ दो या इसको, लेकिन वो अभी नहीं, वो अभी पार्ट नहीं। अभी आप डिटेल में पूरा पढ़ने की कोशिश कीजिए। हर चीज़ के बारे में आपके कॉपी में नोट्स होना चाहिए, चाहे वो computer science के सारे टॉपिक हों या फिर आपका पेपर टू के बारे में होगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। जो भी आप उम्मीद के साथ हमारे साथ जुड़, थोड़ा लंबा तीस मिनट का वीडियो हो गया, लेकिन मुझे इतना बताना ज़रूरी था। अगर ये पूरा वीडियो आप देख लेते हैं तो जो भी कंफ्यूजन है कि डिफिकल्टी लेवल क्या है, किससे क्या-क्या बनता है, कुछ चीज़ें होंगी जो आप भूल भी गए होंगे, वो सब आपका रिकॉल हो गया होगा। मंडे से आपको इसी चैनल पे टॉपिक वाइज टॉपिक चीज़ें हम प्रोवाइड कर रहे होंगे और उसके बारे में हम लोग डिटेल में यहाँ पे पढ़ भी रहे होंगे, ठीक है। तो कैसा लगा ये सेशन मुझे ज़रूर बताइएगा, सारे बच्चे अपना रिव्यू मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा आपको और क्या-क्या प्रॉब्लम, सर मुझे ये चीज़ में डाउट है, ध्यान में अभी भी होगा और मैं उसकी जवाब आप तक नहीं पहुंचा पाया हूं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उस पर हम इन्फॉर्मेशन इस चैनल के माध्यम से आपके पहुंचा दें। तो सबसे पहले ये काम आप ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो अब सेशन यहीं पे अंत करते हैं। कैसा लगा ये सेशन मेरा मुझे ब-, जरूर बताइएगा और साथ ही साथ डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए हमारा एप्लीकेशन है अड्डा 247 का, इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। बाकी की सारी जानकारी उसी के माध्यम से हम यहाँ पे कम्युनिकेट कर रहे होंगे। तो चलिए अभी के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलता है अगले वाले वीडियो में। तब तक के लिए good luck, good bye, take care. जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।